हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में हम science pedagogy, जो साइंस का आप जानते हैं, साइंस के पेडागोगी से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। और प्रीवियस ईयर का दोस्तों बहुत सारा क्वेश्चन रिपीट होता है। आपका जो CTET का एग्जाम है, ओके, होने वाला जो एग्जाम है दोस्तों, तो उसमें साइंस का क्वेश्चन बहुत सारा या सारी सारे चीज़ का साइंस हो सकता है, हिंदी, इंग्लिश, सीडीपी, सबका क्वेश्चन दोस्तों रिपीट होता है। तो प्रीवियस ईयर का हम कुछ अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, यहाँ पर थोड़ा कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे ताकि यदि क्वेश्चन यहाँ से आता है तो आप उसको आसानी से सॉल्व कर पाएँ वहाँ पर एग्जाम में। ओके, यहाँ हम हिंदी और इंग्लिश बाइलिंगुअल दोनों तरह से क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे दोस्तों। ओके, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, प्लीज़ अंत तक देखें, आपको गुड फील होगा दोस्तों। आप यहाँ पर नॉलेज भी आप अच्छे से गेन कर पाएंगे, चीज़ों को अच्छे से समझ पाएंगे। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not true with respect to the nature of science. देखिए नेचर ऑफ साइंस के रिलेटेड में कौन सा यहाँ पर सही नहीं है, पहले हिंदी में ही पढ़ देते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विज्ञान की प्रकृति के संदर्भ में सत्य नहीं है? जो नेचर ऑफ साइंस, विज्ञान का जो प्रकृति है उसके संदर्भ में कौन सा सत्य नहीं है? फर्स्ट है, विज्ञान सदैव अस्थायी होता है, हमेशा जो है अस्थायी होता है, फर्स्ट ये करा है। सेकंड है, विज्ञान संशयवाद को बढ़ावा देना, बढ़ावा देता है। थर्ड है, विज्ञान ज्ञान के निर्माण की एक प्रक्रिया है। और विज्ञान प्रकृति में अस्थिर है, विज्ञान जो है प्रकृति में दोस्तों अस्थिर है। ये हमसे आ, चारों स्टेटमेंट जो हमसे पूछा है, हमसे पूछा है कि इसमें से सही कौन नहीं है। तो देखिए दोस्तों, अब कौन सा हमारे पास पूछा है कि गलत कौन है, तो science is static in nature. Science क्या नेचर में स्टेटिक है, अस्थिर है? बिल्कुल नहीं दोस्तों, साइंस स्टेटिक नहीं है, साइंस डायनेमिक है। साइंस में हमेशा चेंज होते ही रहता है। ऑल राइट, तो साइंस स्टेटिक नहीं है, साइंस डायनेमिक है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। यहाँ आंसर फर्स्ट दिया, प्रीवियस ईयर में ये आंसर चूंकि CTET वालों ने गलत आंसर दिया था, उसी आंसर को यहाँ पर एज इट इज रिपीट कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेकिन आंसर आप ध्यान रखें, विज्ञान प्रकृति में अस्थिर है नहीं, प्रकृति अस्थिर नहीं दोस्तों, डायनेमिक है, ये ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify the correct statement about the nature of science. यहाँ भी नेचर ऑफ साइंस के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है, पहले उसको हम हिंदी में देख लेते हैं, फिर आपको इंग्लिश में उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। विज्ञान की प्रकृति के संदर्भ में सत्य कथन को पहचानें। विज्ञान की कार्यप्रणाली और अन्य क्षेत्रों से इसका सीमांकन दार्शनिक वाद विवाद का विषय बना हुआ है। फर्स्ट है, यहाँ तक कि विज्ञान के सबसे स्थापित और सार्वभौमिक नियमों, नई टिप्पणियों, प्रयोगों और विश्लेषणों के प्रकाश में संशोधन के अधीन को हमेशा अंतिम अनंतिम माना जाता है। थर्ड है, अटकलों और अनुमानों का विज्ञान में भी स्थान है, लेकिन अंततः एक वैज्ञानिक सिद्धांत स्वीकार होने के लिए द्वंद्व को प्रासंगिक टिप्पणियों और या प्रयोगों द्वारा स्थापित किया जाना चाहिए। सेकेंड ऑप्शन दोस्तों मोस्ट अप्रोप्रिएट देखिए, even the most established universal laws of science. Science का जो, जो भी यूनिवर्सल लॉ वगैरह हमने पढ़ा होगा, जी का मान आपने पढ़ा होगा, यूनिवर्सल लॉ है, ओके, Even the most established universal laws of science are always regarded as provisional, वो भी प्रोविजनल ही उसको रिगार्ड किया जाता है। सब्जेक्ट टू मॉडिफिकेशन, उसमें भी अगर, अ, आगे रिसर्च होगा तो उसमें मॉडिफिकेशन की संभावना है। In the light of new observations, experiment and analysis, अगर आगे जैसे ही ऑब्जर्वेशन होता है, एक्सपेरिमेंट वगैरह एनालिसिस सब होता है तो उसमें भी परिवर्तन हो सकता है। तो ये सत्य कथन है। हमसे पूछा है कौन करेक्ट है, तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, याद रखिएगा सेकंड। ये साइंस का पेडागोगी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट जो पूछा गया है, which of the following is not true with respect to the nature of science. यहाँ भी नेचर ऑफ साइंस के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है भी आपसे पूछा है। फर्स्ट है, पहले इसको हिंदी में देख लेते हैं दोस्तों। विज्ञान अधिगम का अंतर्विषय क्षेत्र है, विज्ञान सदैव अस्थायी होता है, यहाँ भी अस्थायी लिख दिया है। विज्ञान संशयवाद को बढ़ावा देता है, विज्ञान तथ्यों के एक समूह के समान है। तो गलत क्या है हमसे पूछा है, तो science is an interdisciplinary area of learning, बिल्कुल सही बात है। साइंस इज ऑलवेज टेंटेटिव, ये भी सही है। साइंस प्रमोट्स सेप्टिज्म मतलब संशयवाद, बिल्कुल साइंस है थोड़ा बहुत दोस्तों संशयवाद को तो बढ़ावा देता ही है। लेकिन science is equivalent to set of fact, क्या साइंस में सिर्फ फैक्ट ही है दोस्तों? क्या साइंस से हम सिर्फ फैक्ट को ही जानते हैं? नहीं, साइंस से हमने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किया है दोस्तों। आज दुनिया जो इतना आगे निकला हुआ है वो साइंस के बलबूते पर भी, साइंस में रिसर्च हुआ है, एक्सपेरिमेंट हुआ है, फैक्ट तो है ही, इसके अलावा भी बहुत सारा चीज़ है। तो equivalent to set of fact ये गलत बात है। हमसे पूछा कौन इनकरेक्ट है, तो फोर्थ हमारा इनकरेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is true about nature of science. यहाँ भी नेचर ऑफ साइंस के बारे में आपसे पूछा कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, पहले हिंदी में इसको देख लेते हैं। फर्स्ट है, वैज्ञानिक ज्ञान में एक प्रयोगात्मक चरित्र होता है, वैज्ञानिक ज्ञान में एक प्रयोगात्मक चित्र होता है, प्रयोग के माध्यम से वैज्ञानिक ज्ञान सिद्धि किया जा सकता है, विज्ञान का मूल तटस्थ होता है, मूल्य तटस्थ होता है, विज्ञान ज्ञान का एक उद्देश्य है। तो हमसे पूछा है कौन सा यहाँ पर इनकरेक्ट है, सॉरी कौन सा यहाँ पर सही है दोस्तों। तो scientific knowledge has a tentative character, बिल्कुल साइंटिफिक नॉलेज होता है हमारा एक प्रकार से वैज्ञानिक ज्ञान में एक प्रयोगात्मक चरित्र होता है, टेंटेटिव कैरेक्टर तो होता है, बिल्कुल सही बात है। Scientific knowledge has a tentative character, scientific knowledge can be proved through experimentation, science is a value natural, scientific knowledge is an objective of science. तो नेचर ऑफ साइंस से रिलेटेड हमारा जो मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या हो सकता है, हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ भी करेक्ट ऑप्शन आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना पहला है science is blend of logic and imagination, बिल्कुल साइंस जो है लॉजिक भी है, कुछ इमेजिनेशन भी है। स्पेस के बारे में दोस्तों बहुत सारा चीज़ हम क्या करते हैं, इमेजिन करते हैं, कल्पना ही करते हैं, तो ये तो सही है। Science is a process and not a product. Third है science is all about experimentation, only science can include values among student. क्या साइंस ही विद्यार्थियों के अंदर वैल्यूज मतलब नैतिक मूल्य को इंक्लूड कर सकते हैं, ये तो बिल्कुल गलत बात है। हमसे करेक्ट स्टेटमेंट पूछा दोस्तों, फर्स्ट स्टेटमेंट ज़्यादा करेक्ट है। ऑल राइट, साइंस जो है आपका विज्ञान तर्क और कल्पनाओं का मिश्रण है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is are regarding divergent question in science. Science में जो डाइवर्जेंट क्वेश्चन है उसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ आपको बताना है कौन सत्य है। विज्ञान में अपसारी प्रश्न के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? फर्स्ट है, ये शिक्षार्थियों में विवेचनात्मक सोच को बढ़ावा देता है, ये विद्यार्थियों में व्यक्तित्व विभिन्नताओं की पहचान करने में मदद करता है, इनका स्वरूप अत्यंत, आ, विषय परक होता है। देखिए, they promote critical thinking in learners, बिल्कुल सही बात है, हमसे करेक्ट स्टेटमेंट पूछा दोस्तों, तो ये क्रिटिकल थिंकिंग जो भी साइंस जिसका रहता है थिंकिंग बेहतरीन होता है, तो ये सही है। They help in identifying individual difference in student, obviously बात है, हम स्टूडेंट के बीच में क्या डिफरेंसेज हैं ये भी हम जान सकते हैं। They are very objective in nature, ये बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव है, बिल्कुल नहीं। फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है दोस्तों, A and B. Next question है, science is considered to be questioning, exploring, doing and investigating. Which of the following activities carried out by Deepika in the teaching of science is best suited satisfy these criteria. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों कि साइंस को ऐसा कंसिडर किया जाता है, इसमें हम क्वेश्चन कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं, आ, कुछ नया डू कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, छानबीन कर सकते हैं। एक लड़की है जो दीपिका ये सारे एक्टिविटीज़ को करती है, ये साइंस के किस टीचिंग को आपको बेस्ट सूट मतलब बताता है, किसको सर्टिफाई करता है। देखिए, विज्ञान में प्रश्न करना, अन्वेषण कार्य और जांच करना माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियां विज्ञान के शिक्षण में, टीचिंग में दीपिका द्वारा की गई इन मानदंडों को पूरा करने के लिए सबसे उपयुक्त है? ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, unit test on micro organism, a group discussion on common disease, third है a debate on environmental issues, project work. Obviously बात है दोस्तों, जब कोई प्रोजेक्ट वर्क करता है तो हम बहुत सारा उसमें हम ऑब्जर्वेशन करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं, इन सारे चीज़ों को हम वहाँ पर एडअप करते हैं। तो जो दीपिका यहाँ पर क्वेश्चनिंग कर रही है, एक्सप्लोरिंग कर रही है दोस्तों, कुछ इन्वेस्टिगेट कर रही है एक्टिविटीज़ के अंदर, ये उसका क्या है तो प्रोजेक्ट वर्क के अंतर्गत आता है। Okay, project work on nature of science, ध्वनि की प्रकृति पर परियोजना कार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which amongst the following is incorrect about science. Science के बारे में गलत क्या है? Science is a particular way of looking at nature, science is rapidly expanding body of language, science is interdisciplinary area of learning, science is always independent enterprise. यहाँ हमसे पूछा है इनकरेक्ट कौन है, इनकरेक्ट अबाउट साइंस, साइंस के बारे में गलत क्या है तो देखिए दोस्तों हिंदी में एक बार देख लेते हैं। विज्ञान प्रकृति को देखने का एक विशेष तरीका है, बिल्कुल प्रकृति को हम साइंस के माध्यम से देख सकते हैं दोस्तों। विज्ञान ज्ञान की तेजी से विस्तार करने वाला निकाय है, बिल्कुल। विज्ञान सीखने का एक अंतः विषय क्षेत्र है, हाँ। विज्ञान हमेशा स्वतंत्र है, साइंस इज ऑलवेज इंटरडिपेंडेंट या always, science is always an independent enterprise. क्या साइंस हमेशा एक स्वतंत्र निकाय है? ये गलत बात है दोस्तों, ये हमेशा ये स्वतंत्र नहीं है, तो सभी इंटर रिलेटेड हैं, तो फोर्थ ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइल टीचिंग द टॉपिक, जब मतलब एक टॉपिक देखिए पढ़ाया जा रहा है इलेक्ट्रिसिटी, क्लास में इलेक्ट्रिसिटी पढ़ाया जा रहा है क्लास एट में, द टीचर कमेंटेड, तो कुछ जो टीचर हैं जो शिक्षक पढ़ा रहे हैं क्लास एट में इलेक्ट्रिसिटी, वो कमेंट करते हैं कि Thomas Edison experimented thousands of time before the successfully found a material suitable to be used as a filament of light bulb. आपने भी सुना होगा दोस्तों कि थॉमस एडिसन लगभग एक हज़ार एक्सपेरिमेंट करते हैं तब जाकर वो बल्ब का निर्माण कराते हैं, करा पाते हैं। ये अपने आप में एक मोटिवेशन भी है कि कम से कम वो एक हज़ार तरीका या कह सकते हैं नौ सौ निन्यानवे ऐसा तरीका ढूंढ लिया जिसके, जिसके थ्रू बल्ब नहीं बन सकता है। तो मतलब आदमी को प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। प्रैक्टिस यदि आप करते हैं, गलतियां यदि करते हैं तो आपको पता होगा कि उस रास्ते से नहीं हो सकता है, हमको कोई और रास्ता ढूंढना पड़ेगा। ये जीवन में भी उपयोग, लागू होता है। तो कह रहा है जब इस चीज़ को, इस चीज़ के बारे में कोई टीचर क्लास एट में कमेंट कर रहे हैं तो वो किस चीज़ के बारे में बता रहे हैं। फर्स्ट है subjectivity in science, tentativeness of science, empirical nature of science, और फोर्थ है कल्चरल इम्बेडेंस ऑफ साइंस। सबका हम हिंदी देख लेते हैं दोस्तों। फर्स्ट है आपका विज्ञान में आत्मपरकता, विज्ञान में अंतर्मुखता, विज्ञान की अनुभव सिद्धि प्रकृति। देखिए दोस्तों इंपेरिकल जो हमारा एक प्रकार का नेचर है, अनुभव सिद्धि, आपको विज्ञान से अनुभव प्राप्त होता है। बार बार जो एक्सपेरिमेंट करते हैं आप इससे बहुत सारा एब्जॉर्ब करते हैं कि इस प्रकार की गलती यहाँ हो सकती है, इस चीज़ को रिपीट नहीं करना चाहिए। तो अनुभव सिद्धि प्रकृति है साइंस का हमको बता रहा है। थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। All right, empirical nature of science यहाँ पे हमको पता चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a teacher can inculcate the essence of the scientific enterprise among student by all of the following except. एक शिक्षक छात्रों में वैज्ञानिक उद्यम को के सार को निम्नलिखित कार्य नीतियों द्वारा विकसित कर सकता है, इसके सिवाय इसके। एक शिक्षक देखिए छात्रों में वैज्ञानिक उद्यम के सार को निम्नलिखित कार्य नीतियों द्वारा विकसित कर सकता है, किसके सिवाय? छात्रों को विभिन्न वैज्ञानिकों तरीकों से परिचित कराना चाहिए। बिल्कुल वैज्ञानिक जो भी तरीका है उसके परिचित तो कराना ही चाहिए, तब वो जाके साइंटिफिक उसमें एस्पेक्ट डेवलप हो सकता है। विज्ञान की प्रकृति को शिक्षण अधिगम का एक अभिन्न अंग बनाना बनाया जाए। बिल्कुल विज्ञान की जो प्रकृति है, नेचर ऑफ साइंस को, वो साइंस की टीचिंग का एक लर्निंग का एक अधिगम बनाना ही होगा, उसको अभिन्न अंग बनाना होगा तभी हो सकता है। छात्रों से अपेक्षित है कि वे तथ्यों को याद रखें। फैक्ट, फैक्ट याद रखने से या रटने से दोस्तों किसी का भी मतलब अंडरस्टैंडिंग भी नहीं बन पाती सही से, वो कुछ सीख भी नहीं पाता, अधिगम भी उसमें सही से नहीं हो पाती है, तो ये तो गलत है। वैज्ञानिक अवधारणाओं के विकास के लिए ऐतिहासिक पहलुओं पर भी जोर दिया जाना, बिल्कुल जो है हमारा हिस्टोरिकल जो भी एस्पेक्ट है उस पर भी हमें ध्यान पर देना पड़ेगा। तो थर्ड ऑप्शन हमारा कह रहा है कि किसके सिवाय, किसको छोड़कर, तो आप फैक्ट को दोस्तों, फैक्ट को या मेमोराइज को फैक्ट करके आप साइंटिफिक एस्पेक्ट डेवलप नहीं कर सकते, तो थर्ड ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट है। ऑल राइट, इसको छोड़ के आप ये तीनों ऑप्शन जो है साइंस लर्निंग या कह सकते हैं साइंटिफिक व्यू एक प्रकार से एसेंस डेवलप करने के लिए हम ये सब कर सकते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन जो है science pedagogy से रिलेटेड प्रीवियस ईयर में पूछा गया था, हो सकता है इस बार रिपीट हो, तो जरूर आप इसको अच्छे से एक से दो बार इसको देख ले दोस्तों। टाइम के अभाव के कारण हमने थोड़ा जल्दी किया है, तो प्लीज़ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों। कोई क्वेरी हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और प्लीज़ अपना फीडबैक दें, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दें कि आपको कैसा लगा, ओके, ताकि हम आगे और आ, मॉडिफाई कर पाएँ दोस्तों और अच्छे से आपको हम बता पाएँ। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आपके एग्जाम से रिलेटेड आता है तो हम आपको टाइम टू टाइम अपडेट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।